subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों Hydrogen peroxide जिसे h2O2 भी कहते हैं, इसके बारे में आप सभी ने जरूर से कभी न कभी सुना होगा। इस Hydrogen peroxide का प्रयोग इंडस्ट्रियल, मेडिसिनल तथा अन्य प्रकार से भी लिया जाता है। यहाँ इस वीडियो में हम Hydrogen peroxide के मेडिसिनल benefits क्या है उसके बारे में हम जानेंगे कि किन किन स्थितियों में, किन किन बीमारियों में इसका प्रयोग लिया जाता है, इसको किस तरह से प्रयोग लिया जाता है, इस Hydrogen peroxide के क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसको प्रयोग लेते समय क्या सावधानी रखनी होती है और यदि कोई व्यक्ति गलती से इसे सूंघ ले या इसे निगल ले तो क्या क्या समस्या हो सकती है। ये सभी बातें और इसके अलावा भी अन्य महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में हम जानेंगे। इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Hydrogen peroxide एक एंटीसेप्टिक तथा डिसइंफेक्टेंट क्लास का केमिकल सब्सटेंस है जो प्योर फॉर्म में पेल ब्लू कलर का होता है, साथ ही पानी से थोड़ा ज़्यादा विस्कस, थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा होता है। इसे ब्लीचिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तथा एंटीसेप्टिक एजेंट के रूप में प्रयोग लिया जाता है। सामान्यतः तीन परसेंट से लगाकर छः परसेंट का जो सॉल्यूशन है उसे कंज्यूमर यूज के लिए बनाया जाता है और जो हायर कॉन्सेंट्रेशन का Hydrogen peroxide है उसे इंडस्ट्री में प्रयोग लिया जाता है, साथ ही रॉकेट लॉन्चिंग में भी इसका प्रयोग लिया जाता है। यहाँ पर हम Hydrogen peroxide के मेडिसिनल benefits को जान रहे हैं। हम जान रहे हैं किन किन बीमारियों में, किन किन मेडिकल स्थिति में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जो सबसे पहली स्थिति है वो वुंडेड स्किन। यदि किसी व्यक्ति को स्किन पर घाव हो गया, वुंड हो गया, तो उसमें इसका प्रयोग लिया जाता है जिससे कि इन्फेक्शन को होने से रोका जा सके। जब भी इस Hydrogen peroxide को वुंड पे लगाएंगे तो ये अपनी ऑक्सीजन को रिलीज करेगा, जिस कारण से वहाँ पे एफरवेसेंस बनेंगे, फोम बनेंगे। इसका प्रयोग जब वुंड पे किया जाता है तो वुंड एकदम से क्लीन हो जाता है, साफ हो जाता है। साथ ही जो डेड स्किन सेल है वह रिमूव हो जाती है, जिससे कि वुंड जो घाव है जल्दी से रिपेयर हो जाता है। इसी कारण से आपने देखा होगा जब भी कोई व्यक्ति हॉस्पिटल में जाता है जिसको पुराना घाव है या कोई फ्रेश घाव भी है जिस पे ज़्यादा डस्ट या पार्टिकल्स लगे हैं, उसको पहले Hydrogen peroxide से धोया जाता है। तो इसका धोने का यही कारण है, जो फॉरेन पार्टिकल्स है, जो उसकी पस थी उसके ऊपर, उसको हटाया जा सके, डेड स्किन को हटाया जा सके, जिससे जल्दी से जल्दी वुंड रिपेयर हो सके। दूसरी कंडीशन है जब इसका प्रयोग लिया जाता है वह है डेंटल तथा ओरल कंडीशन। सबसे पहले उसमें कोल्ड सोर, जिसे हम छाले भी कहते हैं, यह वह स्थिति जिसमें होंठ के अंदर की तरफ गोल शेप में बड़े-बड़े छाले हो जाते हैं, इसका प्रयोग लिया जाता है। जिंजीविटिस नाम की बीमारी जिसे सामान्य भाषा में गम्स में सूजन आना कहते हैं। जब गम्स में इन्फेक्शन हो जाता है उस कारण से गम्स में सूजन आ जाती है, कभी ब्लीडिंग भी होती है, तब इसका प्रयोग लेते हैं। किसी व्यक्ति को डेंटल कैविटी हो गई हो तो उसमें इसका प्रयोग लिया जाता है, डेंटल एब्सेस में इसका प्रयोग लेते हैं। और कोई व्यक्ति जिसको माउथ में एक्सेसिव सलाइवा बन रही, ज़्यादा थूक आ रहा है, तब भी उस स्थिति में इसका प्रयोग डॉक्टर द्वारा लिया जाता है। इस तरह से ओरल तथा डेंटल प्रॉब्लम में इसका प्रयोग लिया जाता है। अगला जो यूज है उसे आप बहुत ही अच्छी तरह से जानते हैं, जो कि है कान के लिए Hydrogen Peroxide का प्रयोग लेना। मतलब जब भी व्यक्ति को कान में एक्स्ट्रा वैक्स जम जाती है तो उसको निकालने के लिए H two O two hydrogen peroxide का प्रयोग लिया जाता है। सामान्यतः जो वैक्स है थोड़ी मात्रा में हमारे कान में होनी चाहिए, जिससे कि हमारे कान में डस्ट पार्टिकल, पानी तथा तेज आवाज़ जाने से रोके, जिससे जो ईयर ड्रम है, कान का पर्दा है, वो सुरक्षित रहे। लेकिन जब ये वैक्स बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जमा हो जाती है तो हमारे कान में भारीपन लगना, दर्द होना तथा सूजन आने जैसी स्थिति हो जाती है। तो उस समय डॉक्टर द्वारा Hydrogen Peroxide कान में डाला जाता है, जिससे कि वैक्स नरम हो जाए, सॉफ्ट हो जाए और बाहर उसे आसानी से निकाला जा सके। लेकिन एक बात यहाँ पे विशेष तौर से ध्यान रखें, यदि किसी व्यक्ति को कान में वैक्स ज़्यादा मात्रा में नहीं बना है और यदि वो कान में Hydrogen Peroxide डाल लेता है तो उसे काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कान में तेज़ दर्द होना, पर्दे को कुछ डैमेज हो सकता है, कान में सूजन आ सकती है। तो यदि सफिशिएंट मात्रा में और एक्सेस मात्रा में वैक्स बना है तभी इसका प्रयोग कान में लिया जाता है। अगला जो इसका यूज़ लिया जाता है वह स्किन कंडीशन में। अलग अलग कंडीशन है, जिसमें सबसे पहली कंडीशन है सेबोरिक केराटोसिस नाम की बीमारी। यह स्किन से जुड़ी हुई बीमारी है जिसमें व्यक्ति को वैक्सी ब्राउन या ब्लैक कलर की गांठ हो जाती है, एक्स्ट्रा टिश्यूज की ग्रोथ हो जाती है। यह ग्रोथ गर्दन पर, सिर पर, पीठ पे कहीं भी हो सकती है, सिंगल तथा मल्टीपल भी हो सकती है। इसकी स्किन पर आप पिक्चर देख पा रहे हैं, इसको ठीक करने के लिए Hydrogen Peroxide का प्रयोग लिया जाता है। साथ ही किसी व्यक्ति को सोराइसिस नाम की बीमारी हो गई हो, जिसमें डार्क कलर के या लाइट कलर के पैचेस हो जाते हैं, जैसे कि स्किन पर सूजन आना, इचिंग होना तथा दर्द होने जैसी स्थिति हो जाती है। और किसी व्यक्ति को मल्टीपल स्क्लेरोसिस नाम की बीमारी है तब भी इसका प्रयोग लिया जाता है। और इसका प्रयोग एक्ने में भी लिया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को ऐसे एक्ने हैं जिसमें पस भरी हुई हो, ज़्यादा इन्फेक्शियस है और एक जगह फोड़ने पर दूसरी जगह इन्फेक्शन हो रहे हैं, तब भी जो डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर है उसके द्वारा Hydrogen Peroxide का प्रयोग लिया जाता है। यहाँ पे मैंने 8 से 10 प्रकार के अलग अलग इसके यूजेस बताए हैं जो ज़्यादातर लिए जाते हैं, और हो सकता है इसके अलावा भी डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर इसका प्रयोग किसी अन्य बीमारी में भी ले। अब इसके साइड इफेक्ट्स को जान लेते हैं। Hydrogen Peroxide के क्या-क्या साइड इफेक्ट होते हैं। तो जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट उसमें जिस जगह पे इसका प्रयोग लिया गया है वहाँ पे स्किन पर रेडनेस हो सकती है, सूजन आ सकती है, स्किन उतर सकती है, साथ ही चुभन महसूस होगी, जलन महसूस हो सकती है। कई बार स्किन का कटना फटना देखा गया है। स्किन डार्क कलर की हो सकती है, स्किन पतली हो सकती है, साथ ही व्यक्ति को आंखों में जलन होना, आंखों में पानी आना तथा दर्द होने जैसी स्थिति भी हो सकती है। ये सभी स्थिति होती है Hydrogen Peroxide के साइड इफेक्ट रूप में। यदि ऐसा हो तो तुरंत ही अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। इसको किस तरह से प्रयोग लेना चाहिए अगर इसके बारे में जानें तो वुंड के लिए अगर बात करें तो आप सभी को पता है जहां पर वुंड हुआ है, जहां पे कोई इंजरी हुई है, चाहे वो एक्सीडेंटल इंजरी हो, किसी स्पोर्ट्स इंजरी हो, जहां पे ज़्यादा डस्ट हो गई हो, तो उस जगह पर इसको डायरेक्टली पोर किया जाता है, उड़ेला जाता है और उस समय तक उड़ेला जाता है जब तक ये जो डस्ट पार्टिकल है, फॉरेन पार्टिकल्स है या पुराना वुंड है, वहाँ पे जो पस है वो नहीं हट जाए। धीरे धीरे इसको डाला जाता है, साथ ही जो गोज है या कॉटन है उससे इसको साफ किया जाता है। जब कंप्लीट तरह से वुंड साफ हो जाए तो उसके बाद में पोविडोन आयोडीन लगाकर बैंडेज की जाती है और यदि आवश्यकता है तो उसे खुला रखा जाता है। और इसी तरह से अगर बर्न हो गया है माइनर तो उस माइनर बर्न में भी इसका प्रयोग लिया जाता है, जब तक तो डेड स्किन है उसको हटाया जाता है। एक इसका यूज और है जो वुंड के अलावा लिया जाता है वो है माइनर कट तथा माइनर बर्न, इन दोनों में भी इसका प्रयोग लिया जाता है। अब अगर बात करें कान में वैक्स निकालने के लिए इसका प्रयोग किस तरह से लिया जाता है, तो सबसे पहले जो मैंने बताया था कि अगर कान में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में वैक्स हो तभी इसका प्रयोग लिया जाना चाहिए। उस समय गर्दन को दाईं या बाईं तरफ जिस भी कान में आपको दर्द है उसके अपोजिट साइड में टिल्ट करें, थोड़ा सा घुमाएं और फिर कान में आठ से दस बूंद इसकी डाल दें। इससे कि जो ज़्यादा फोम बनेगा, एफरवेस बनेगा और कान का जो वैक्स है सॉफ्ट हो जाएगा, फिर डॉक्टर आसानी से उसको निकाल पाएगा। इस तरह से वुंड के लिए तथा कान के लिए इसका प्रयोग लेते हैं और स्किन के लिए जो प्रयोग लेते हैं तो टॉपिकल एप्लीकेशन इसका किया जाता है। यह इसका यूज़ लेने का तरीका रहा। अब जान लेते हैं इसको प्रयोग लेते समय क्या-क्या सावधानी रखनी होती है। तो जो सबसे पहली सावधानी है वह यह है कि व्यक्ति को इसकी हायर कॉन्सेंट्रेशन का कभी भी प्रयोग नहीं करना, सिर्फ तीन परसेंट से लगाकर छः परसेंट का ही प्रयोग लेना चाहिए। इसका प्रयोग सिर्फ डॉक्टर की सलाह पे करना चाहिए, आपको नुकसान हो सकता है। साथ ही इसे जो डीप वुंड हो उसमें नहीं प्रयोग लेते हैं, अगर एनिमल का, का कोई बाइट हो उसमें नहीं लेना चाहिए, और अगर सीवियर बर्न हो गया हो तब भी उसका प्रयोग नहीं लेना चाहिए। बच्चों में बिना डॉक्टर के सलाह इसका प्रयोग नहीं लेना चाहिए। साथ ही यह सिर्फ और सिर्फ एक्सटर्नल प्रयोग के लिए, इसे गलती से भी निगले नहीं, पिए नहीं, काफ़ी बड़ी समस्या हो सकती है। तो ये कुछ सावधानी आपको रखनी होती है जब इसका प्रयोग लेते हैं। और यदि कोई व्यक्ति इसको गलती से निगल ले या हायर कॉन्सेंट्रेशन को सूंघ ले तो क्या-क्या समस्या हो सकती है उसको भी हम यहाँ पे जान लेते हैं। जो समस्या होती है उसमें सबसे पहले व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा खांसी चलने लग जाएगी, श्वास लेने में उसको समस्या हो सकती है, जो श्वास नली है उसमें जलन हो सकती है, और अगर पी ले तो आहार नाल में जलन होना, उल्टी होना, उल्टी के साथ खून आना, साथ ही कई बार स्टूल के साथ खून आने जैसी स्थिति होना, पेट में छाले हो जाना तथा स्किन पे फफोले हो जाना, इस तरह की प्रॉब्लम्स देखी गई जब व्यक्ति इसको पी लेता है। तो यदि कोई बच्चा या बड़ा गलती से इसको पी ले तो तुरंत ही नज़दीकी अस्पताल में जाएं जिससे कि उसको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जा सके। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी Hydrogen peroxide के मेडिसिनल यूजेस के बारे में, जिसके बारे में आपने मुझे कमेंट किया था। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिली होगी और वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को जोर से लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको share करें जो किसी और की भी काम आ सके। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग तथा नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करने के साथ बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। आप थे अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.